हेलो दोस्तों, क्या आप जानते हो कि 1947 में जब भारत को आज़ादी मिली थी, भारत अपने खुद के लोगों के लिए खाना प्रोवाइड नहीं कर पा रहा था, फूड ग्रेन्स को प्रोवाइड नहीं कर पा रहा था। हम फूड ग्रेन्स को भी इंपोर्ट करते थे, स्पेशली हम United States of America USA से इंपोर्ट करते थे। और आपने ये चीज़ तो सुनी होगी कि भारत में दूध की नदियाँ बहती हैं, तो वो इन दोनों चीज़ों से रिलेटेड आज हम डिस्कस करने वाले हैं, the green and white revolution. तो ग्रीन एंड वाइट रेवोल्यूशन ऐसे बहुत ही इम्पॉर्टेंट चेंजेस हमारे एग्रीकल्चर एंड मिल्क प्रोडक्शन में इन रेवोल्यूशंस के थ्रू किया गया था, जिनके वजह से आज भारत का, भारत की जो भूमि है, उपजाऊ भूमि है, उस पर हम अ, सब तरह के क्रॉप्स उगा पा रहे हैं और अपने खुद का पेट भरने के साथ साथ और भी आसपास के देशों को हम मदद कर पा रहे हैं। We are able to help other countries also. Also हमारा जो मिल्क प्रोडक्शन है उससे जो एक्सपोर्ट होता है दैट इज़ रियली इंपॉर्टेंट. ठीक है, तो ये डेवलपमेंट कैसे हुआ वो हम डिस्कस करेंगे, but let me show you कि इस वीक में जो जो क्लासेस होने वाली हैं उसका पूरा का पूरा हम बाकायदा शेड्यूल आपको प्रोवाइड करते हैं ताकि आप अपने प्रिपरेशन को ऑन ट्रैक रख पाओ और हमारे साथ साथ आप भी दिन प्रतिदिन अपनी प्रिपरेशन करते जाओ। तो यहाँ पर सबसे पहले मेघा मैम की पीपीबी की जो क्लासेस है वो मंडे को हो रही है, चेक ट्रंकेशन सिस्टम, ये उनका टॉपिक है। इसी तरीके से निशांत सर एएफएम की क्लासेस ले रहे जो कि आपको ट्यूसडे को अवेलेबल होगा। मेरे क्लासेस वेंसडे को आई IFS के जो हैं वो आपको अवेलेबल होंगे ऑन वेंसडे। इसी तरीके से ये जो uh, uh, पूरा सीक्वेंस है वो आगे बढ़ता जा रहा है till Saturday. So seven o'clock in the evening आपको ये क्लासेस अवेलेबल रहते हैं। And let us start discussing revolution से रिलेटेड और एग्रीकल्चर में हमें ऐसे रेवोल्यूशंस लाने की ज़रूरत क्या पड़ी। तो इंडियन एग्रीकल्चर की जो बैकग्राउंड है उसके बारे में हमें समझना होगा। बिफोर रेवोल्यूशन किस तरीके का था और आफ्टर रेवोल्यूशन किस तरीके से इंडियन एग्रीकल्चर में चेंजेस लाने की हम कोशिश करते हैं और कैसे चेंजेस आए हैं। तो भारत का न, मैंने तो आपको इनिशियली बता दिया, तो इंडियन एग्रीकल्चर खुद के जो पीपल हैं, इंडिया के जो पीपल हैं, उनको भी फीड करने के लिए सफिशिएंट फूड ग्रेन्स हम नहीं प्रोड्यूस कर पा रहे थे, sufficient amount of milk production भी नहीं हो रहा था। इसी तरीके से और भी फील्ड्स में जो हमें अलग-अलग प्राइमरी सेक्टर से रिलेटेड हैं और एग्रीकल्चर और एलीड सेक्टर जो हम कहते हैं उनसे रिलेटेड हैं, उनमें और भी ज़्यादा डेवलपमेंट की ज़रूरत थी। ठीक है, तो एक एक प्रोडक्ट से रिलेटेड एक एक रेवोल्यूशन है। तो रेवोल्यूशन का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ऐसे स्टेप्स को लेना जिससे प्रोडक्शन और उसकी क्वालिटी दोनों ही चीज़ों में बहुत ही ज़्यादा इजाफा आए। There is a growth in the production, also in the quality और प्रोडक्टिविटी ऑफ स्पेसिफिक क्रॉप्स, और हम ये कह सकते हैं कि एग्रीकल्चरल एंड एलिड सेक्टर से जो प्रोडक्ट्स आते हैं उनमें। तो इंडियन एग्रीकल्चर में, इंडियन एग्रीकल्चर के ऐसे क्या फीचर्स थे जिनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत पड़ी विद दीज रेवोल्यूशंस? तो सबसे पहली बात यह है कि हम ट्रेडिशनल मेथड्स को यूज़ करते थे पहले, यानी कि हम जो, जो तरीके इस्तेमाल करते थे, फॉर एग्जांपल शिफ्टिंग एग्रीकल्चर था पहले, तो उसमें क्या होता था, हमने क्रॉप्स जो है लगाए, उसके बाद कुछ समय बाद वो सारे क्रॉप्स से जो भी हमें पैदावार आ रही थी, जो भी प्रोडक्शन हो रहा था, उसको निकाला, फिर हमने इन सभी क्रॉप्स को जो है डिस्ट्रॉय किया और उसको जला डाला। तो वो एरिया जो है वो बहुत थोड़े टाइम के लिए एकदम खाली छोड़ दिया जाता था, सारे क्रॉप्स को हमने वहाँ पर जला दिया और फिर खाली छोड़ दिया। इसे हम स्लैश एंड बर्न या शिफ्टिंग एग्रीकल्चर कहते थे। इससे आ, इन क्रॉप्स को अब दूसरी जगह लगाया जाएगा, इसीलिए शिफ्टिंग भी कहा जाता था। अब वो लैंड में भी यही किया जाएगा, फिर वापस से इस लैंड पे आया जाएगा, तो ऐसे शिफ्ट हम करते रहते थे। तो that is called shifting agriculture. But उससे भी बेटर क्या कोई मेथड है, तो वो मेथड हम अपनाना चाहते थे। तो ये एक एग्जाम्पल, इसी तरीके से कई सारे ट्रेडिशनल मेथड्स हम अपना रहे थे। तो हम अब इन रेवोल्यूशंस के थ्रू मॉडर्न मेथड्स को अपनाने का पूरा का पूरा जो तरीका है उसको देख रहे थे कि कैसे हम कर सकते हैं। अब पहले जो एग्रीकल्चर होती थी सबसिस्टेंस के लिए, यानी कि फार्मर खुद के बच्चों का, अपने परिवार का पेट भर ले तो बहुत बड़ी बात है, तो इतना ही प्रोडक्शन होता था। अब सबसिस्टेंस से हम इसे कमर्शियल एग्रीकल्चर बनाना था, कमर्शियल जहाँ पर सबसिस्टेंस तो हो बट साथ में हम जो है चीज़ों को एक्सपोर्ट भी कर पाए, फार्मर उसे बेच भी पाए और फिर उससे प्रॉफिट भी कमा पाए। रेनफेड एग्रीकल्चर हम आज के डेट में भी अगर हम देखें तो पूरे तरीके से मानसून पर डिपेंडेंट है। मानसून होगा, सही तरीके से होगा तो क्रॉप्स उगेंगे, वरना नहीं। तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा जो है डिफ़िकल्ट होती है। अगर किसी टाइम पे मानसून बहुत ज़्यादा हो गया, बहुत ज़्यादा बारिश हो गई या फिर कम हो गई, तो ऐसे समय में हमारे क्रॉप्स जो है क्षति उसे उन्हें पहुंचती है और वो सही प्रोडक्शन जो है नहीं होता। इस वजह से इरिगेट इरिगेशन जो है उससे हमें लिंक करना था सारे के सारे क्रॉप प्रोडक्शन को। और ये इरिगेशन, इरिगेशन का मतलब क्या है, आर्टिफिशियली हम जो है वाटर को प्रोवाइड कर रहे हैं रिवर्स के थ्रू। हमारे इतने अच्छे नदी हैं उनमें से पानी जो है हम लेकर, या फिर पॉन्ड्स हो गए, लेक्स हो गए, उनमें से पानी लेकर हम इस्तेमाल कर रहे हैं फार्मिंग के लिए। ऑल्दो होता है बट ज़्यादातर मानसून और बारिश पर ही हम डिपेंडेंट रहते हैं। फूड ग्रेन ओरिएंटेड हमारा पूरा का पूरा जो है प्रोडक्शन रहा है। तो ये फूड ग्रेन्स खाली हम ग्रो करते थे, दाल, सॉरी चावल और गेहूं, राइस एंड वीट, बस ये ज़्यादा से ज़्यादा हमारी प्रोडक्शन थी। तो उसे डाइवर्सिफाई करने की ज़रूरत है। डाइवर्सिफाई करने का क्या मतलब है, इससे बहुत सारे फ़ायदे हैं। फॉर एग्जांपल सबसे पहला तो पल्सेस जो हम अ, दाल खाते हैं, उनको ग्रो करने की ज़रूरत है। तो ये दाल का अगर मैं आपको बताऊँ, एनवायरमेंटल बेनिफिट्स भी होते हैं। ये जहाँ पर आ, आप इन्हें उगाओगे तो वो भूमि और भी ज़्यादा उपजाऊ बनेगी। That becomes fertile, the land becomes fertile if pulses are grown. So there are environmental benefits also. तो इस वजह से फूड ग्रेन ओरिएंटेड से डाइवर्सिफिकेशन की तरफ आगे बढ़ना था हमें। और नेट सोन एरिया जो हमारा था काफ़ी कम था, यानी कि नेट सोन एरिया का मतलब क्या है, पूरे भारत का जो इलाका है, पूरे भारत का जो एरिया है, उसमें थोड़ा सा जो पार्ट है वो हम कह सकते हैं वहाँ पर हम क्रॉप्स को उगा रहे हैं। तो इसको, इस नेट सोन एरिया को और भी हमें बढ़ाना है ताकि और भी ज़्यादा प्रोडक्शन हो सके और लोगों को इसका जो है फ़ायदा पहुँच सके। तो इसे बढ़ाने से रिलेटेड हमने स्टेप्स लिए। बट अगर हम देखें आज के डेट में भी इंडिया इरिगेशन पर कम्प्लीटली डिपेंडेंट हम नहीं कह सकते हैं कि हमारा फार्मिंग हुआ है। आज के डेट में भी हम रेनफेड फार्मिंग ही करते हैं, मानसून पर आप खुद भी जानते हो कि बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट है। तो ये सारी चीज़ें तो हमने अपना डाइवर्सिफिकेशन की तरफ अभी बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी भी आज हम कह सकते हैं कि फूड ग्रेन ओरिएंटेड ही हमारा जो है एग्रीकल्चर है। नेट सोन एरिया भी हम बढ़ा रहे हैं, राइट। तो ये चीज़ें हैं इंडियन एग्रीकल्चर से रिलेटेड। तो ये रेवोल्यूशंस एक एक करके हम देखते हैं और आज जो है दो रेवोल्यूशंस मेनली हम डिस्कस करेंगे। The first one is the green revolution. तो ग्रीन रेवोल्यूशन नाम से ही हमें समझ जाना चाहिए ये रिलेटेड है टू एग्रीकल्चर, एग्रीकल्चर को बढ़ावा देने से रिलेटेड है। तो इसमें क्या स्टेप्स लिए गए हैं कि एग्रीकल्चर की जो पैदावार है, जो प्रोडक्शन है वो बढ़े। तो इसमें सबसे पहली बात तो प्रोडक्शन को बढ़ाना हमारा एम है। ये चीज़ क्लियर होना चाहिए कि क्या हमारा एम है इस रेवोल्यूशन से एग्रीकल्चर प्रोडक्शन को बढ़ाना। ये हमने कैसे किया, क्या सबसे पहले जो है चेंज हमने किया, मॉडर्न टेक्नोलॉजी को हम अपनाएंगे, ट्रेडिशनल मेथड्स नहीं, मॉडर्न मेथड्स को हम अपनाएंगे। मॉडर्न टेक्नोलॉजी का मतलब क्या है, ट्रैक्टर्स को यूज़ किया जाएगा, मशीन्स को यूज़ किया जाएगा, और जो सीड्स लगाने के लिए मशीन्स हम यूज़ करते हैं वो यूज़ किया जाएगा ताकि जल्दी ये काम हो सके। ओके, इसके साथ जो डीजल है और फ्यूल है उन सभी चीज़ों को यूज़ किया जाएगा ताकि जल्दी जल्दी काम हो सके और ज़्यादा जो है प्रोडक्शन हो सके। साथ में जो हमारा लैंड है उसे भी उपजाऊ बनाने की ज़रूरत है, फर्टाइल बनाने की ज़रूरत है और भी ज़्यादा, ताकि जो प्रोडक्शन हो रहा है, लेट्स से एक जो पेड़ है, एक पेड़ में दस दाने जो है निकल रहे हैं वीट के, तो उसे बढ़ाने की ज़रूरत है, दस से सौ करना है तो लैंड बहुत ही ज़्यादा फर्टाइल होना चाहिए, the land has to be fertile, उपजाऊ होना चाहिए। तो उसके लिए फर्टिलाइजर्स हमने यूज़ किए। इसके साथ जो सीड्स हम यूज़ कर रहे थे those are high yielding variety, यानी कि बहुत ही हाई यील्डिंग। जैसा कि मैंने कहा दस अगर हो रहे हैं तो अब ये ऐसे सीड्स है जहाँ पर सौ अ, दाने जो है निकल कर आएंगे अगर पे उसका जो है क्रॉप लगेगा। तो that is high yielding variety seeds, उनको हमने यूज़ किया। इरिगेशन फैसिलिटीज़ को भी बढ़ावा दिया गया कि हम पूरे तरीके से मानसून पे ना डिपेंडेंट हो, हम खुद से जो है इरिगेशन कर पाएँ। ये कब से कब तक, 1966 से 1978 के बीच में किया गया था और बहुत ही ज़रूरी ये चीज़ है, इसको पूरे तरीके से हम, अ, कह सकते हैं कि ये किनके नेतृत्व में किया गया है। The father of this revolution is actually doctor M S Swaminathan. तो एग्रीकल्चर साइंटिस्ट है इंडिया के बहुत ही प्रख्यात, and that is something because of which उन्होंने इसे स्पीयर हेड किया। वाइट रेवोल्यूशन की अगर हम बात करें, आपको समझ में आ रहा होगा दूध की नदियाँ बहनी हैं इंडिया में, तो उसके लिए हम, अ, इन, अ, से रिलेटेड बहुत ही अच्छे स्टेप्स लेते हैं कि जो मिल्क या डेयरी प्रोडक्शन है उसको बढ़ाने से रिलेटेड है। डेयरी प्रोडक्शन का मतलब क्या है, मिल्क प्रोडक्ट्स जो होते हैं, बटर हो गया, घी हो गया, ये सारे, राइट। तो फॉर्मेशन इसके लिए मेन जो स्टेप लिया गया था, कैसे हम डेयरी प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे, तो सबसे पहली बात, सबसे, अ, पहले जो, अ, इम्पोर्टेंट और सक्सेसफुल, अ, ग्रुप्स इंडिया में थे वो कोऑपरेटिव्स थे। कोऑपरेटिव यानी कि इसमें जो सारे मिल्क प्रोड्यूस कर रहे हैं वो सब एक साथ मिलकर आते हैं कि भाई हम सब अपने जो भी रिसोर्सेस हैं उनको, अ, एक साथ लेंगे, यानी कि जितने आपके पास दो गाय हैं, हमारे पास दो गाय हैं, हमारे पास तीन गाय हैं, वो सब लेंगे और हम अपने खुद के पैसे लगा कर जो है मशीन वगैरह लेंगे ताकि ये गायों का जो दूध है वो निकाला जा सके और उसको अच्छे तरीके से पैक वगैरह करके मार्केट में भेजा जा सके। फॉर एग्जांपल आज के डेट में अमूल जो है that is, uh, ये सबसे पहला cooperative, successful cooperative we can say एक लार्ज स्केल पे ये, uh, लाया गया था। ठीक है, Amul, uh, is an example of a cooperative. इस तरीके से सारे जो अपने रिसोर्सेज से लाकर जो इससे फ़ायदा हो रहा है वो भी अपने आप में बांटना, that is cooperative. वो फॉर्म किया, टेक्नोलॉजी हमने यूज़ की और ये चीज़ पहले शुरुआत कर दी गई थी कि ऐसे कोऑपरेटिव फॉर्म करके हम ये कर रहे हैं। तो भारत सरकार ने भी ये चीज़ देखी कि नेशनल डेयरी प्रोग्राम को ये लेकर आए और इस नेशनल डेयरी प्रोग्राम 1965 में लेकर आने के बाद और भी ज़्यादा सरकार का सपोर्ट मिलता है तो और चीज़ें आगे बढ़ने लगती हैं और अच्छे तरीके से। और इसके साथ ऑपरेशन फ्लड को आगे जाके लाया गया। फ्लड यानी कि दूध की नदियां लिटरली बहाने के लिए ये किया गया। तो पीरियड क्या था 1970 से 96 के बीच में। और इसके फादर ऑफ द रेवोल्यूशन अगर हम देखें, किसने, किसके नेतृत्व में ये किया गया था, वो है डॉक्टर वर्गीस कुरियन। तो इनको जो है सम्मानित करने के लिए गूगल डूडल भी बनाया गया था, जो मैं आपके सामने लेकर आया हूँ। तो doctor Verghese Kurien was the person जिन्होंने इस पूरे मूवमेंट को एंड स्पेसिफिकली अमूल, अ, की जो बात होती है तो इनके नेतृत्व में under his leadership Amul became a really successful cooperative. तो अब इन, अ, चीज़ों से रिलेटेड क्वेश्चंस कैसे पूछे जा सकते हैं?
यहाँ पर आपके सामने एक क्वेश्चन है, which among the following is not a feature of Indian agriculture. आज के डेट में इंडियन एग्रीकल्चर का फीचर नहीं है। Food grain oriented farming India में होती है, जी हाँ। लो डाइवर्सिफिकेशन, इंडिया में डाइवर्सिफिकेशन नहीं हुआ है even though we want to. Irrigation based farming, uh, India में होती है, तो ये गलत है कि इरिगेशन बेस्ड फार्मिंग तो अभी नहीं है। अभी क्या है, रेन फेड फार्मिंग ही होती है क्योंकि हम पूरे तरीके से मानसून पर डिपेंडेंट हैं। एग्रीकल्चरल कमर्शियलाइजेशन ये एक लेवल तक है और हम एक्सपोर्ट भी चीज़ें कर रहे हैं, लेकिन mainly irrigation based farming India में नहीं होती है। अभी आपके लिए होमवर्क है, who among the following is considered the father of Indian green revolution? Mister M S Swaminathan, doctor Verghese Kurien, mister Sam Pitroda या फिर डॉक्टर अरुण कृष्णन। तो ये आपका होमवर्क है, इसके आंसर को आप ज़रूर कमेंट करिएगा in the comment section and all the best for your preparation. अगर आपको कोई भी चीज़ से रिलेटेड कोई क्वेरी है अपने प्रिपरेशन से related, you can call us on this number या फिर आप एक मेल ड्रॉप कर सकते हो hello@edutap.co.in. Thank you.